Hey everyone, welcome back to my channel. तो अभी गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं और आपको भी ऐसी रेमेडी की ज़रूरत है जो गर्मियों में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा दे, आपका चेहरा गर्मियों में एकदम खिला खिला रहे, बहुत प्यारा दिखे और आपकी skin एकदम कोरियन skin, एकदम साफ कलर हो आपका। I think सभी यही चाहते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना इन गर्मियों को देखते हुए आपके लिए ऐसी रेमेडी बनाऊं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हो। तभी मैंने सोचा कि घर में कुछ चीज़ें रखी हैं उन्हीं से रेमेडी बनाई जाए, क्योंकि बाहर हम लोगों की इतनी हिम्मत तो होती नहीं है ज़्यादा पैसे खर्च करने की। तो मैंने सोचा कि क्यों ना घर की चीज़ों से ही बनाई जाए। तो मैंने घर के जुगाड़ से एक केला ले लिया। इस तरीके से केला I think सभी के घर में पड़ा होगा, तो आप भी इस तरीके से केला ले सकते हैं ये। तो मैंने केले की रेमेडी इसलिए, पर ऐसा मत सोचना कि मैंने केले की रेमेडी बना दी यानी कि नॉर्मल, ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहती है। घर में चीज़ तो और भी थी, बट केले की रेमेडी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती है गर्मियों के सीज़न में। एक बार ट्राई करना, बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखाई देगा। आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा पसीने आते हैं, बहुत लोगों की दिक्कत होती है कि मेकअप कर लेते हैं, यानी कोई क्रीम लगा लेते हैं ऐसी जिससे बहुत ज़्यादा पसीने आते हैं चेहरे में, कुछ नहीं लगाते तब भी बहुत ज़्यादा पसीने आते हैं। तो आपके चेहरे पे जब पसीने आते हैं ना, उसकी दिक्कत भी एकदम साफ़ कर देगा। तो इस तरीके से देख सकते हैं, मैंने यहाँ इस तरीके से केले को अच्छे से कद्दूकस कर दिया। इस तरीके से आपको कद्दूकस करना है। तो आप इस तरीके से अगर ये रेमेडी बना लिए ना, तो गाइस आपको मैं गारंटी से बता रही हूँ, कोई नहीं रोक सकता कि आपकी skin बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखे। तो यहाँ मैंने इस तरीके से इतना केला ले लिया है। आपको भी अगर एक बार बनाना ना, एक बार अपने चेहरे पे लगाना तो इतना ही केला ले, ज़्यादा केला वेस्ट नहीं करे। इस तरीके से मैंने तो केला ले लिया है। केले से क्या होता है कि हमारी skin पे जो ग्लो आता है ना, वो डबल हो जाता है। हमारी skin यानी कि अचानक से एक तरीके से ग्लो करती है और skin पे जैसे कि ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स, आंखों के नीचे डार्क सर्कल, ये सारी दिक्कतें आपके चेहरे की वो सारी ख़त्म हो जाएंगी। इसलिए मैंने केला यूज़ किया है। केले के अंदर मैं दो तीन चीज़ें ऐसी ऐड करूँगी जो हमारे घर पे नॉर्मली मिल जाएंगी। मैंने ऐसी कोई चीज़ नहीं यूज़ की है जो आपको बाहर से ज़्यादा महंगी प्राइस में लानी पड़े। बहुत ही सस्ते में नेचुरल तरीके से आप बहुत ही अच्छी रेमेडी घर पे बना सकते हैं। बस एक बार इसको ट्राई करना, आपको रिजल्ट है वो हंड्रेड परसेंट ज़रूर दिखाई देंगे। तो यहाँ अब डाला है मैंने कॉफ़ी। कॉफ़ी बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट दिखाती है। आपका चेहरा कैसा भी एकदम गोरा चेहरा कर देगी आपका, और आपकी skin ऐसे ग्लोइंग ग्लोइंग रहेगी। आपको खुद को यकीन होगा कि हाँ, गर्मियों में हमारी skin इतनी चमक सकती है, इतनी धूप में रहकर भी। तो यहाँ अब डाला है मैंने आटा। आटा आप लोग सोच रहे हो कि ये तो आटा तो एक तरीके से ये तो कोई पेस्ट सा बन गया, ऐसा कुछ नहीं है गाइस। आटा आपके क्या करता है कि जो ब्लैक हेड्स है ना, बहुत ही अच्छी तरीके से निकाल देता है ब्लैक हेड्स को। एक दो बार आटा का भी लगा के देखना कभी नहाते उस टाइम। तो अगर आपने आटा लगा लिया, उसको सूखने के बाद में हटा लिया ना, उससे एक्स्ट्रा जो हेयर भी होते हैं ना वो भी निकल जाते हैं आटे से तो, और ब्लैक हेड्स जो है बिल्कुल गायब हो जाएंगे। तो आप लोगों को ऐसी चीज़ें बिल्कुल नहीं पता होंगी, बट मैं आपको बता देती हूँ कि बहुत सी चीज़ें होती हैं जो हमारी, हमारे पास रहती है, बट हमें पता नहीं होता नहीं उनका यूज़ कैसे किया जाता है। तो मैं आपको सारी चीज़ें बता देती हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं एक तरीके से पेस्ट बन के तैयार हो चुका है।
पेस्ट के कलर के ऊपर बिल्कुल नहीं जाना है, ये जो रिज़ल्ट देता है ना उसी के ऊपर जाना है। बहुत ही प्यारा रिज़ल्ट देता है। मैं तो इसको इस बार ही नहीं बना रही हूँ, हमेशा बनाती हूँ मैं इसको, और वो भी गर्मियों में तो स्पेशली मैं इसको ज़रूर बनाती हूँ। गर्मियों के लिए तो एकदम बहुत ही रामबाण इलाज है। तो यहाँ मैंने डाला इस तरीके से देख सकते हैं दूध की मलाई। दूध की मलाई कलर को फेयर करने का काम करती है, बहुत लोगों को नहीं पता है, बट मैं एक चीज़ सजेस्ट करूँगी, अगर आप थोड़ा सा दूध होता है ना, बिल्कुल थोड़ा सा एक चम्मच दूध, I think वो तो सभी को मिल जाता है। अगर आप उससे अपना चेहरा धुलना स्टार्ट कर दिए ना, आपकी skin एकदम दूध के जैसी हो जाएगी, मैं गारंटी से बता देती हूँ। इस तरीके से देख सकते हैं मैंने यहाँ मलाई डाली, ये भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे करती है। अब अपने हाथ पे लगा के दिखाऊंगी। इसी तरीके से अपने चेहरे पे लगाना, अच्छे से मसाज करनी है एंड then थोड़ा सा सूख जाए ना उसके बाद में आपको धुल लेना है। इस तरीके से देख सकते हैं मैंने अपने हाथ पे लगा लिया है। मैं हमेशा इस हाथ पे आपको रेमेडी लगा के दिखाती हूँ। तो मेरा ये हाथ तो इस इस दूसरे हाथ से एकदम गोरा हो चुका है। इस तरीके से देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से लगा लिया और अब रिज़ल्ट देख सकते हैं कितना प्यारा रिज़ल्ट आया है। तो गाइज़ आप भी इसको ट्राई करोगे ना, सही में देख सकते हैं दोनों हाथों में अंतर, आपको भी रिजल्ट ज़रूर दिखाई देगा। तो गाइज़ आप क्यों वेट कर रहे हो, आप जल्दी से बनाओ इस रेमेडी को, और आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही, thank you.